आकरिती और सुनील की शादी हुए दस साल से अधिक हो गए थे। इन दस सालों में सुनील ने आकरिती को हर संभव खुशी देने की कोशिश की। लेकिन वो थी कि बात-बात में सुनील को ताना दिया करती थी उन दोलों की एक बेटी थी शिप्रा सुनील एक सरकारी डिपार्टमेंट में क्लर्क का काम करता था उसकी तनख़आ कम थी लेकिन वहां ऊपरी कमाई बहुत थी लेकिन वो बहुत ही इमानदार था एक दिन की बात है, दोपहर के समय सुनिल के दफदर में एक सेट उससे मिलने आया और टेंडर पास करने के बदले दस लाख रुपए घूस देने की बात रही आपको बात समझ में नहीं आती क्या, दस लाख क्या, दस करोड भी देंगे तो भी मैं बेमानी नहीं करूँगा, चाढ़िए, अब आप यहां से जाएए, मिला समय मत खराब करिए शाम को जब आकरिती को इस बारे में पता चला तो हाए हाए, यह किस आदमी से मेरा पाला पढ़ गया है, मन तो करता है कहीं भाब चाओ वो गुस्वे में उठकर दूसरे कमरे में चली गए, सुबह तक वो दूसरे कमरे में ही लेटी रही क्या हो गया तुम्हें, बुखार तु नहीं लग रहा है, फिर क्यों लेटी हुई हो शिपरा और मेरे लिए नाश्ता नहीं बनाना क्या हाँ हाँ, क्यों नहीं बनाना, जरूर बनाना है, मुझसे शादी करके तुम एक मुफ्थी नौकरानी जो घर ले आये हो बातों को इतना घुमा भिरा कर क्यों बोल रही हो बोलो ना क्या बात है आकरिती को तो बस मौका चाहिए था वो उस दिन सुनील पर फूट पड़ी मुझसे पूछते हो क्या बात है तुमसे शादी करना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी भूल थी ना तो मेरे पास जग की साडी है न घर में अच्छा फर्णीचर किराए के मकार में जिंदगी किराइपी हो गई है ना कभी बाहर घुमाने ले जाते हो ना कभी बाहर से कुछ ले कर आते हो अरे तुम्हारे इस घर में भूत की तरह मुझे महसूस होता है तभी वहाँ शिप्रा दोड़ती हुई आती है पापा मैं आपको बताना भूल गई हमारे स्कूल की तरफ से सभी लोग एजुकेशनल ट्रिप पर बाहर जा रहे हैं मुझे भी जाना है तो जाओ ना बिटा, इसमें दिक्कत क्या है पापा, तीन हजार रुपए लगेंगे तीन हजार? अरे बेटी, तेरे पापा रोटी खिला रहे है न हमें वही बहुत है, ये ट्रिप रिप की बाद भूल जा वैसे भी भिखारियों के बच्चे ट्रिप पढ़ने जाते ये तुम क्या अनाफशना बोले जा रही हो, कुछ तो लिहास करो, छोटी सी बच्ची है वो अच्छा है न उसके लिए, अपने बाप की असलियत उसे अभी से समझा जाए तो ठीक है सुनील पिचारा सब कुछ चुपचाप सुनता रहा मुझ जानता था कि वो आकरिती और घर की बहुत सारी जरूरते पूरी नहीं कर पाता है उस दिन वो भूखे पेट ही दफ्टर चला गया सुनील की आज पैसे कमानी का, हर दिन कोई न कोई मौका जरूर आता लेकिन उसके इमानदारी की नियुव बहुत पक्की थी उसके सिर में थोड़ी चोट आई और वो बेहोश हो गया जब उसे होश आया तो वो एक बहुत बड़े अस्पताल वे था उसके सिर पर पट्पी बंदी थी और उसके सामने एक बहुत ही खुपसूरत लड़की बैठी थी अई, आपको होश आ गया आप, आप कौँ है, ये मैं कहा हूँ मैं काविया हूँ, मेरी कार से ही आपका एक्सिडेंट हो गया था मैं ही आपको यहां लेकर आई हूँ थोड़ी देर में आकृती भी वहां पहुचे और सुनील को देखकर रोने लगी हाई, ये क्या हो गया, कैसे हो गया आपका एक्सिडेंट आप इनकी कौन है अरे, मैं कौन हूँ, पहले आप बताएए कि आप कौन है मेरी ही गाड़ी से इनका एक्सिडेंट हुआ है हाई, क्या दुश्मनी है मुझसे आपकी जो मेरे पदी को आप मारना चाहती है मैं छोड़ूगी नहीं आपको, फांसी दिलवाऊंगी आपको फांसी आकृती अपने घड़ियाली आजू बहाई रही थी कि काविया ने कहा कि मुझसे गलती हो गए अब बात को बढ़ा कर क्या फायदा उसने आकृती को कहा कि वो उन्हीं दो लाख रुपे देगी वो बेकार में मामले को पुलिस के पास ना ले जाए दो लाख की बात सुनकर आकृती की आँखों में चमक आगे दो लाख? खम ले क्या? भूली कितने पैसे चाहिए आपको? मैं अभी अभी अपने पापा को कॉल करके पैसे यही मंगा लेती हूँ पापा? जी मैं काव्या इंडस्ट्रीज के मालिक की बेटी हूँ अरब पती काव्या इंडस्ट्रीज के मालिक की बेटी ये सुनकर आसिती फूली नहीं समा रही थी वो मनीमन भगवान का शुक्रिया कर रही थी कि कितनी सही कार से उसके पती टकराए है उसने काव्या से पांच लाख रुपे माँगे काव्या वो रकम देने के लिए तुरंथी तयार हो गए तभी सुनील ने उसे टोका तुम चुप रहो जी घर में लक्षमी आ रही है उसका रास का मत रोको मेरे रहते ये लक्षमी नहीं आएगी काव्या जी देखिए गलती मेरी भी है मैं पता नहीं कि इन विचारों में डूबा था जो आपकी कार से तकरा गया अब प्लीज खुद को दोशी न माने और नहीं कोई पैसा देने की बात कहे सुनील की बात सुनकर आकृती का मूबन गया वो मनी मन उसे भला बुरा कहने लगी लेकिन सुनील की ये साब गोई काव्या के दिल को छूग ले वो मनी मन उसे प्यार करने लगी कुछ पिनों बात सुनील अस्पताल से दिस्चार्ज हो गया घर आने पर आकृती ने उसे बहुत सुनाया लेकिन शिप्रा अपने पापा को देख कर रोने लगी पापा, मेरे पापा आप आ गए आपके बिना गट बिलकुल सुना हो गया था पापा सुनील अस्पताल से घर तो आ गया था लेकिन डॉक्टरों ने उसे कुछ दिन आराम करने की सला दी थी दूसरी और काव्या हर पल सुनील के खयालों में डूबी रहती वो उससे मिलना चाहती थी उससे बाते करना चाहती थी उसके गले लगना चाहती थी लेकिन सुनील का शादी शुदा होना उसकी राह में रोडे की तरह था लेकिन सुनील के बिना जीना भी तो मुश्किल था उसके बाद उसने मधी मन कुछ ने नहीं लिया और इस घटना के एक महीने बाद वो सुनील के घर पहुँच गई उस समय वो घर पर नहीं था उसे देखकर सुनील की पत्नी आकरिती बहुत खुश हुई अरे काव्या मैनम आप आए ना अंदर आए ना घर के अंदर आते ही उसे शिप्रा अपनी छोटी सी गुडिया से खेलते हुए दिखाई थी तब काव्या ने अपने साथ लाया हुआ बड़ा सा टैडी उसे दिया पहले तो उसने वो लेने से इंकार किया लेकिन अपनी ममी के कहने पर ले लिया आपके पती नहीं है क्या जी वो अभी ऑफिस से नहीं लोटे है उनसे कुछ काम था क्या अरे उस दिन उनके कहने पर आपने पैसे लेने से मना कर दिया लेकिन मुझे घर जाकर इस बात का एसास हुआ कि मेरे कारण आपकी घर पर कितनी मुसीबत आ गई है इसलिए ये पैसे मैं लेकर आई हूँ प्लीज आप अपने हस्बंड को मत बताईएगा आकरिती ने जट से पैसो का बैग उसके हाथ से ले लिया शाम को सुनील के लोटने से पहले उसने नया टीवी, फ्रिज, एसी, वाशिंग मशीन खरीद भी लिया जब शाम को सुनील लोटा तो उसने पूछा कि ये सब चीज़े कहां से आई तो आकरिती ने उसे सब बता दिया उसने ये भी कहा कि मैं तो नहीं गई न पैसे मागने अब कोई खुद से देकर गया तो क्या करूँ उसकी बात सुनकर सुनील चुप हो गया दूसरी और काव्या किसी न किसी बहाने से सुनील के घर आने लगी ना सर्फ घर बलकि सुनील के आफिस भी जाकर मिलने लगी सुनील को पहले लगा कि वो साहनुपूती के चलते उससे मिलने आती है लेकिन एक दिन काव्या ने उससे अपने प्यार का इधार कर दिया काव्या के लिए सुनील की ना दर्द भरी थी लेकिन सुनील का प्यार वो किसी भी कीमत पर छोड़ नहीं सकती थी काव्या को अब पता चल गया था कि सुनील की पत्नी आकरिती सुनील से ज़ादा पैसे से प्यार करती है इसलिए उसने आफृती के सामने एक प्रस्ताव रखा दस करोड और एक थ्री बेच के फ्लैक्ट और बद्रे में आप ये चाहती है कि आप सुनील के साथ उसकी पत्नी के तरह रहे और मैं उसे चोड़ कर उस फ्लैक्ट में शिफ्ट हो जाओ अपनी बेटी शिप्रा को भी आपको यही चोड़ना होगा मनजूर है मनजूर है मुझे साब मनजूर है दस करोड में आफृती ने अपने पती का सौधा कर दिया वो नए फ्लैट में शिफ्ट हो गई, उसे कुछ पता नहीं लगा कि उसमें क्या किया है, अब आक्रिती हर वो काम करती जो अब तक नहीं कर पाई थी, नए नए कप्रे खरीती, ये महंगे होटलों में खाती, अब तो उसके पास अपनी महंगी गारी भी थी, तो वो उसमें सारी दुनिया उसे अब रंकी ही लगने लगी थी, लेकिन दो महीने बाद ही उसे ये बड़ा सा घर काटने को दौडने लगा था, गहने ये जेवर सा बेमानी लगने लगी थे, उसे सुनील की बहुत याद आने लगी थी, अपनी बेटी का चेहरा उसके आगे घूमने सबीरे जागते ही वो भागी भागी अपने उसी घर में गई, वहाँ जाकर देखा कि सुनील तो बिल्कुल ठीक है, वो किचन में अपने और शिप्रा के लिए नाश्ता बना रहे है, सुनील, शिप्रा, आकरती की आवाज सुनकर सुनील दौड़कर उसके पास आया, आकरत तो क्या मैं अपने आपको कई से शेर कर सकता हूं, नहीं तुम को बहुत प्यार करता हूं, कुछ चीज़ें मैं नहीं दे पाता लेकिन, कोशिश च चुक्रता हूं, और जहाँ अपर बात रहे कावया की, वो कभी मेरे साथ रहने नहीं आए, क्यूंकि मैं ने उसे साफ कह कि मिरे श्रीर मिरे आत्मा पर सर्फ आकर्ति का रखाए